नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। UPPSC RO ARO और UPPCS prelims को ध्यान में रखते हुए हम UP Special GK को कवर कर रहे हैं। आज के इस क्लास में हम उत्तर प्रदेश के परिवहन और पर्यटन को कवर करेंगे। परिवहन में सड़क परिवहन, जल परिवहन या रेल परिवहन से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको देखेंगे। इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश के जितने भी प्रमुख दर्शनीय स्थल हैं उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले परिवहन से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको देखते हैं। प्रदेश में यात्री सड़क परिवहन सेवा जो है वो कब स्टार्ट हुई थी यूपी में सबसे पहले? तो 15 मई 1947 को बस रोडवेज यहाँ पे स्टार्ट हुई थी। और पहली जो सेवा थी बस रोडवेज की वो कहाँ से कहाँ तक थी? लखनऊ से बाराबंकी, ठीक है, ये याद रखेंगे, लखनऊ से बाराबंकी 15 मई 1947 को यात्री सड़क परिवहन सेवा उत्तर प्रदेश में सबसे पहले स्टार्ट की गई थी। ये जो दूसरा वाला पॉइंट है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर बात हो रही है नेशनल हाईवेज की। यूपी में जो नेशनल हाईवेज हैं उनकी कुल लंबाई 12,270 है। तो इस हिसाब से यूपी पूरी कंट्री में नेशनल हाईवेज के मामले में दूसरे स्थान पर है। देखिए, मैं ये जो डेटा आपको दे रहा हूँ या जो भी चीज़ें मैं आपको यहाँ से करा रहा हूँ, ये यूथ कंपटीशन टाइम की बुक है, यूपीजी के कैप्सूल के नाम से आती है और ये भी लेटेस्ट बुक है, पुरानी किताब नहीं है, अभी जो मार्केट में है वही किताब है। लेकिन इसके साथ साथ मैं रेफरेंस बुक के तौर पर अपने पास रखता हूँ यूपीजी के की जो बुक है आपकी मैग्रो हिल पब्लिकेशन की, राकेश सारस्वत उसके राइटर हैं। उस बुक में राष्ट्रीय राजमार्गों के मामले में उत्तर प्रदेश को पहले स्थान पर दिखाया गया है। तो इस संबंध में मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन हुई, तो मैंने जो ऑफिशियल वेबसाइट है केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की, वहाँ पर देखा तो वहाँ पर भी उत्तर प्रदेश को दूसरे स्थान पर दिखाया गया है। पहला जो स्थान दिया गया है महाराष्ट्र का दिया गया है। तो इस तरह के कुछ जो तथ्य होते हैं वो थोड़ा सा हमें कंफ्यूज करते हैं और इसी वजह से मैं हमेशा कहता हूं कि आप जब भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी कोचिंग से पढ़ रहे हैं, चाहे आप किसी भी टीचर से पढ़ रहे हैं, आपको सबसे ज़्यादा जो विश्वास करना चाहिए, आपको सबसे ज़्यादा जो फोकस करना चाहिए, अपनी सेल्फ स्टडी पर करना चाहिए, है ना। हालांकि मैं कोई कोचिंग नहीं चला रहा हूँ, मैं जब भी मुझे समय मिलता है तो आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें लाने की कोशिश करता हूँ जो आपकी तैयारी के लिए ज़रूरी होती हैं। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि इसको कोचिंग न समझकर मुझे अपने ही बीच में से एक अपना मित्र मान सकते हैं और उसी तरीके से जो चीज़ें मैं आपको यहाँ से बताते चल रहा हूँ इनको एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, है ना। तो मैंने आपको दोनों तीनों सोर्सेज बता दिए हैं। McGraw Hill publication latest third edition है 2023-24 का और बहुत अच्छा पब्लिकेशन, आप जानते हैं मैग्रो मैग्रो हिल पब्लिकेशन की किताबें जो है बहुत अच्छी किताबें आती हैं, राकेश सारस्वत के द्वारा लिखी गई है। तो उसमें यूपी को पहले स्थान पर दिखाया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट के हिसाब से यूपी जो है दूसरे स्थान पर, पहले स्थान पर आपका महाराष्ट्र है। तो सिलेक्शन आपका तभी होगा जब आप सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो ये चीज़ याद रखिएगा, कोई भी मास्टर, कोई भी कोचिंग आपका सिलेक्शन नहीं करा सकती है। तो थोड़ा सा दिमाग आपको अपना लगाना है और अगर आप कुछ नया डेटा ला करके मुझे देंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी इस चीज़ की, क्योंकि मुझे भी उस चीज़ के बारे में पता होगा। हालाँकि मैं अपना पूरा प्रयास करता हूँ कि आपको सही चीज़ें ही प्रोवाइड करवाऊँ। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो यूपी देश में सेकंड नंबर पर है नेशनल हाईवेज़ के मामले में। पहला स्थान महाराष्ट्र का है, अठारह हज़ार चार सौ उनसठ दशमलव तीन किलोमीटर यहाँ पे नेशनल हाईवेज़ की लंबाई है। तीसरा स्थान आपका राजस्थान का है। प्रदेश में सबसे पहले लखनऊ से बाराबंकी के बीच में जो रोडवेज सेवा चलाई गई थी पंद्रह मई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ये आपको पहले मैं बता चुका हूँ। एक जून उन्नीस सौ बहत्तर को उत्तर प्रदेश रोडवेज की जगह उत्तर प्रदेश सड़क राज्य परिवहन निगम यानी यूपीएसआरटीसी की स्थापना की गई थी। पहले इसको क्या कहा जाता था? यूपी रोडवेज कहा जाता था, है ना। आ, पुराने लोग आज भी यूपी रोडवेज ही बोलते हैं उसको। तो पहले इसको यूपी रोडवेज कहा जाता था जब इसको स्टार्ट किया गया था। वर्तमान में इसका नाम है यूपीएसआरटीसी, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम। और इसका जो हेड ऑफिस है, मुख्यालय है, वो कहाँ पे है? लखनऊ में है। 2022 में उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना का पचासवां स्वर्णिम वर्ष जो है वो मनाया गया था। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार पूछा गया है यूपी के एग्जाम्स में। यूपी के एग्जाम्स के अलावा भी ये कई एग्जाम्स में पूछा जाता है कि राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा निर्मित उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर जो हैं वो एक दूसरे को कहाँ पे क्रॉस करते हैं? वो एक दूसरे को झांसी में क्रॉस करते हैं। निगम द्वारा विभिन्न प्रकार की बस सेवाएँ चलाई जाती हैं, जैसे साधारण बस चला जाती हैं जो लोकल बसेज होती हैं आपकी, जनरथ चलाई जाती है, AC sleeper, Scania, Shatabdi, Volvo, ये सारी सेवाएँ जो है यूपीएसआरटीसी के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती हैं। उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाले प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्गों को यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए, बहुत से जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं वो पहले किसी अन्य नाम से जाने जाते थे, वर्तमान में किसी नए नाम से जाने जाते हैं, तो उनमें थोड़ा सा चेंज हुआ है, तो उसको आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो जैसे पुराना राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर यानी नेशनल हाईवे नंबर टू था, अब उसका नाम है नेशनल हाईवे नंबर नाइनटीन। तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या उन्नीस जो है ये दिल्ली से कोलकाता कोलकाता तक जाता है, ठीक है। ये यूपी का सबसे लंबा जो है नेशनल हाईवे है। दिल्ली, मथुरा, आगरा, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी होते हुए ये कलकत्ता तक जाता है, दिल्ली से कलकत्ता, उत्तर प्रदेश के मामले में बात हो रही है। नेशनल हाईवे नंबर 44, ठीक है, ये आगरा से मुंबई के बीच में है। आगरा से ग्वालियर, इंदौर, नासिक होते हुए मुंबई तक जाता है। पहले से नेशनल हाईवे नंबर थ्री के नाम से जाना जाता था। तो आपको सारे तो याद जो है नहीं रखने हैं और वैसे रख भी नहीं पाते हम लोग इतने तथ्यों को किस तरीके से याद रखेंगे। तो जो प्रमुख प्रमुख चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ से बताते चलूँगा, ठीक है। तो नेशनल हाईवे नंबर नाइनटीन को याद रखेंगे। इसके अलावा आप याद रखेंगे नेशनल हाईवे नंबर 44, ठीक है, आगरा से मुंबई। और नेशनल हाईवे नंबर 35 ये पहले एन एच सेवन के नाम से जाना जाता था, ठीक है। राष्ट्रीय मार्ग, पुराना जो राष्ट्रीय राजमार्ग था वाराणसी से कन्याकुमारी तक का, इसको एन एच सेवन कहा जाता था, अभी इसको एन एच थर्टी फाइव कहा जाता है। एन एच इक्कीस जो है ये पहले ग्यारह के नाम से जाना जाता था, ये आगरा से बीकानेर वाला मार्ग है, जयपुर होते हुए बीकानेर तक जाता है। नेशनल हाईवे नंबर नाइन जो है ये दिल्ली, बरेली और लखनऊ को कवर करता है।
ये ज़रूरी नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हैं यहाँ से। इधर देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे तो नेशनल हाईवे नंबर 27 ये लखनऊ और गोरखपुर को जोड़ता है। लखनऊ से बस्ती होते हुए गोरखपुर तक जाता है। पहले इसे 28 नंबर दिया गया था, अब इसे 27 नंबर दिया गया है। ठीक है, लखनऊ वाराणसी मार्ग को one seventy three oblique thirty one इसको नाम दिया गया नया, पहले से एन एच फिफ्टी सिक्स के नाम से जाना जाता था। प्रदेश से होकर गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जो है वो 19 है, पहले इसे एन एच टू के नाम से जाना जाता था, दिल्ली से कोलकाता तक ये जाता है। ये प्रदेश से मतलब अब ये मत समझिएगा दिल्ली <laughs> यूपी में कहाँ से आ गई, मतलब दिल्ली से स्टार्ट होता है कोलकाता तक जाता है, लेकिन उसके बीच में यूपी में जो इसका जो मार्ग है वो सबसे लंबा है। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक एक्सप्रेस वे वाला भी राज्य है, ये भी आप याद रखेंगे। यहाँ पर कुछ एक्सप्रेस वे के नाम दिए गए हैं। इसके साथ साथ एक सूचना और आपको, जैसे ये कल या परसों तक यूपी आपका खत्म हो जाएगा इस बुक के हिसाब से। इसके बाद में अब तक के जितने भी क्वेश्चंस यूपी के एग्जाम्स में पूछे गए हैं, इसमें मैं सिर्फ आर ओ आर ओ की बात नहीं कर रहा, यूपी पीसीएस की बात नहीं कर रहा, इनके अलावा भी यूपी में जितने भी एग्जाम हुए उनमें जो सबसे टॉप मोस्ट और बहुत अच्छे लेवल के जो क्वेश्चन हैं, है ना, उन सब की या तो मैं वीडियो बना दूँगा, अगर नहीं बना पाता हूँ तो उसकी पीडीएफ एक कंपाइल करके मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दूँगा। कल परसों तक शायद ये आपका यूपी यहाँ से ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद में जो भी क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे, ऑप्शंस के साथ में दे रखे होंगे, वो सारे के सारे एक जगह पर कंपाइल करके मैं आपको जो है प्रोवाइड करा दूँगा। और बहुत अच्छी जो मेरे पास रेफरेंस बुक है मैकग्रा हिल पब्लिकेशन की, उसी के जितने भी दे रखे हैं ना, जितने भी पीछे चैप्टर के दे रखे हैं, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो अगर मुझे समय मिला तो उसका मैं वीडियो बना दूँगा, नहीं बना पाता हूँ तो मैं टेलीग्राम पर वो पूरे के पूरे जो क्वेश्चंस हैं जो यूपी से रिलेटेड हैं वो सारे के सारे मैं आपको शेयर कर दूँगा। ठीक है, यहाँ से आप देखेंगे उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा एक्सप्रेसवे वाले राज्य है। यमुना एक्सप्रेसवे ये जो है आपका ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है। कुल लंबाई इसकी लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर। लाभान्वित जिले, ये कौन कौन से जिलों को लाभ पहुंचाता है? तो गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा। वैसे देखिए मैं ट्रिक व्रिक ज़्यादा विश्वास नहीं करता हूँ, क्योंकि ऐसे जो तथ्य हैं इनका एक ही समाधान है, इनको बार बार पढ़ना है। बार बार पढ़ेंगे, थोड़ा मैप का यूज़ करेंगे तो ये चीज़ें याद होती हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पे बात करेंगे गंगा एक्सप्रेस वे कहाँ कहाँ से होकर गुजरता है, तो इसको आप जिलों को इसी तरीके से याद करते चलें, मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं। तो इस तरीके से थोड़ा सा दिक्कत होती है याद रखने में, तो एक मैप जो है वो आप यूज़ करें साथ में, जैसे यूपी का मैप रखें और कौन सा एक्सप्रेसवे कहाँ से कहाँ तक है, तो उन जिलों को जो भी डिस्ट्रिक्ट हैं जिनके नाम दे रखे हैं उन जिलों को थोड़ा सा मतलब अपनी आँखों से देखें कि मैप में कहाँ से कहाँ तक, तो इस तरीके से अगर देखेंगे इन चीज़ों को तो तब ये ज़्यादा बेहतर तरीके से याद हो सकती हैं।
वरना इनका एक ही इलाज है कि आप इनको दो बार, चार बार, छः बार, दस बार बस पढ़ते रहो, है ना? तो वही है, तभी आप याद कर पाएँगे। वाला मैप का थोड़ा सा यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा कह सकते हैं ईजी हो सकता है याद रखना। तो मैं ट्रिक व्रिक ज़्यादा बनाता नहीं हूँ, लेकिन ये चार पाँच ज़िले थे तो इसका मैं ऐसे ही पढ़ रहा था तो वो दिमाग में आ गया कुछ तो मैंने ऐसे ही लिख दिया। Yamuna expressway Greater Noida to Agra, कुल लंबाई 165.3537 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इससे लाभान्वित ज़िले हैं गौतम बुद्ध नगर। गौतम बुद्ध नगर मतलब जीबी इसको मैंने नाम दिया, अलीगढ़ मतलब ए एल I, Mathura मतलब एम ए टी, हाथरस मतलब एच ए टी एच और आगरा मतलब ए। तो इसको अगर आप पढ़ेंगे आप तो जी बी अली मत हाथ आ, जी बी अली मत हाथ आ, तो इस तरीके से आप यमुना एक्सप्रेसवे के सारे लाभान्वित जिलों को याद रख सकते हैं। गंगा एक्सप्रेसवे मेरठ से प्रयागराज के बीच में है, कुल लंबाई पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है इसकी और इससे लाभान्वित जिले जो हैं मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और प्रयागराज। तो जब भी आप ऐसी चीज़ों को याद रखा करें तो कोई चीज़ इनसे कनेक्ट करके याद रखा करें। जब भी फैक्ट्स को हम याद रखते हैं, तथ्यों को याद रखते हैं, तो कोई ऐसी चीज़ विजुअलाइज कर लो, ठीक है। जैसे आप ये मेरे ये जितने भी ज़िले यहाँ पे दे रखे हैं तो इनसे जुड़ी हुई कोई चीज़ आप विजुअलाइज कर लो दिमाग में। थोड़ा सा आपको जैसे प्रैक्टिस नहीं होगी तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो धीरे धीरे आपकी आदत में आ जाएगा। मैं ज़्यादातर चीज़ें इसी तरीके से याद रखता हूँ, क्योंकि तथ्यों को इस तरीके से मतलब डायरेक्टली रट रट के याद रखना हो सकता है आप याद कर लें, लेकिन उनको ज़्यादा टाइम तक अपने दिमाग में नहीं रख पाएंगे। वो चीज़ें दस दस पाँच दिन के अंतराल पर वो गायब हो जाती हैं दिमाग में से। तो जब भी चीज़ें याद करनी है, तथ्य याद करनी है, तथ्यों को किसी से कनेक्ट कर दो, जो भी आपको समझ में आए उससे कनेक्ट कर दो, जो भी उल्टा सीधा आप उससे कनेक्ट कर पाएँ वो कनेक्ट कर दो। तो वो कनेक्ट करके चीज़ों को याद रखेंगे तो वो चीज़ें ज़्यादा लंबे समय तक दिमाग में बनी रहती हैं। तो ये हो गया आपका पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को देखते हैं। गाजीपुर से लखनऊ है और कुल लंबाई इसकी तीन सौ चालीस दशमलव आठ दो चार किलोमीटर। लाभान्वित जिले हैं गाजीपुर, मऊ, आजमगढ़, अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर, अयोध्या, अमेठी, बाराबंकी और लखनऊ। रेल परिवहन को देखते हैं। कुल 9100 किलोमीटर रेल मार्ग के साथ में उत्तर प्रदेश कुल रेल पथ लंबाई की दृष्टि से देश में सबसे पहले स्थान पर है। रेल परिवहन का जितना भी मार्ग है, ठीक है, रेल मार्ग जो है, रेल मार्ग की दृष्टि से पूरी कंट्री में यूपी का फर्स्ट रैंक है और यहाँ पर रेल मार्गों की लंबाई है 9100 किलोमीटर। देश के 18 रेल जोन जो हैं उसमें से पांच रेल जोनों की लाइनें प्रदेश से होकर के गुजरती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि देश के कितने रेल जोन हैं, अठारह। अठारह में से पांच रेल जोन ऐसे हैं जिनकी लाइनें यूपी से होकर के गुजरती हैं। विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हुबली कर्नाटक में और दूसरा गोरखपुर में है, जबकि एशिया का सबसे बड़ा लोको यार्ड जो है वो मुगल सराय, जिसको पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के नाम से जाना जाता है, वहां पे है। रेल संस्थानों को देखते हैं। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कई बार पूछा गया है, ये ये मडुआडीह वाराणसी में है। रेल रिपेयर कोच आपका गोरखपुर में है और रेल कोच कारखाना आपका लालगंज रायबरेली में है। केंद्रीय रेल विद्युतीकरण संगठन ये आपका प्रयागराज में है। रेलवे संग्रहालय कहाँ पे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, कई बार पूछा गया है। ये कहाँ पे है, वाराणसी में है। बिजली प्रशिक्षण केंद्र ये आपका गाजियाबाद में है और रेल संरक्षा आयोग ये आपका लखनऊ में है।
उत्तर प्रदेश में रेल नेटवर्क का 100 परसेंट विद्युतीकरण स्वीकृत हो चुका है, मतलब पूरी तरीके से जो है अभी मतलब लागू नहीं हुआ है। आज भी बहुत सारी जो रेलें हैं वो डीजल वाली चलती हैं, लेकिन 100 परसेंट स्वीकृति की बात यहाँ पे हो रही है कि 100 परसेंट विद्युतीकरण करने के लिए स्वीकृति दी जा चुकी है। लखनऊ के अतिरिक्त कानपुर में, आगरा में, मेरठ में, वाराणसी, गोरखपुर और प्रयागराज में मेट्रो परियोजना जो है प्रस्तावित है। वायु परिवहन में देखते हैं प्रदेश में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र प्रयागराज बमरौली, ठीक है, और राष्ट्रीय प्रशिक्षण कॉलेज आगरा, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी फुर्सतगंज रायबरेली, ठीक है, और आपका यहाँ से देखेंगे सहारनपुर में एयर स्टेशन है, झांसी में आर्मी एविएशन केंद्र है। ये कुछ प्रमुख चीज़ें हैं, यहाँ से इनको आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे, इनके नाम थोड़े से याद रखिएगा, वैसे ज़्यादा आपको याद नहीं करने पड़ेंगे क्योंकि कुछ हवाई अड्डे ऐसे हैं जो हवाई अड्डे के नाम से ही जो है आपको शहर का पता चल जाएगा, नगर का पता चल जाएगा। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इसको अमौसी हवाई अड्डे के नाम से भी जाना जाता है। दोनों नाम आपको याद रखने हैं। ये कहाँ पे है? लखनऊ में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है ये आपका बाबतपुर हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता है। ये कहाँ है आपका? वाराणसी, बाबतपुर वाराणसी, याद रखेंगे। यहाँ से देखेंगे आप बमरौली हवाई अड्डा, ये प्रयागराज में है। चकेरी हवाई अड्डा, ये काफ़ी बार पूछा गया है, चकेरी हवाई अड्डा, ये याद रखेंगे आप, ठीक है। चकेरी हवाई अड्डा ये आपका कानपुर में है। इसके अलावा गणेश शंकर विद्यार्थी हवाई अड्डा, ये भी कानपुर में है। खेरिया एयरपोर्ट आगरा, सरसावा हवाई अड्डा ये सहारनपुर में है। जो जो ज़रूरी है वो मैंने पहले टिक कर रखे हैं, ठीक है। आप, मैं पहले से ही ये जो है चीज़ें पहले पढ़ता हूँ, उसके बाद में ही आपको पढ़ता हूँ या एक बार देख लेता हूँ तभी आपको यहाँ से बताता हूँ, ताकि मैं ये बता सकूँ आपको कि कौन सी चीज़ ज़रूरी है, है ना। तो जो ज़रूरी चीज़ है उस पर मैंने पहले से ही लाइन कर रखी है। खेरिया हवाई अड्डा आगरा में है, बाकी सारी चीज़ों को पढ़ते चलें। सरसावा हवाई अड्डा आपका सहारनपुर में है। हिंडन हवाई अड्डा ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, गाजियाबाद में है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इसको अयोध्या एयरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा, तो ये तो आप याद रख ही सकते हैं क्योंकि राम का संबंध सीधा अयोध्या से है, तो अयोध्या अयोध्या में ही होगा ये। जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये निर्माण निर्माणाधीन है, ये गौतम बुद्ध नगर में है। अब देखिए यहाँ से ये जो एयरपोर्ट है, ललितपुर हवाई अड्डा ललितपुर में, झांसी हवाई अड्डा झांसी में, गोरखपुर हवाई अड्डा गोरखपुर में, बरेली हवाई अड्डा बरेली में, और कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कुशीनगर में। तो इनको याद करने की जरूरत नहीं है और ना ही पूछा जाएगा पेपर में, ऐसे क्वेश्चन थोड़ी पूछेंगे पेपर में। आदित्य बिरला ग्रुप ने सोनभद्र के म्योरपुर में निजी हवाई अड्डा यानी प्राइवेट एयरपोर्ट विकसित किया है। झांसी एयरपोर्ट भारतीय सेना का एयरपोर्ट है। भारतीय वायु का एयरपोर्ट बक्सी का तालाब लखनऊ में स्थित है। जल परिवहन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें देखिए, हल्दिया से प्रयागराज जो मार्ग है, जलमार्ग है, उसको राष्ट्रीय जलमार्ग एक के नाम से जाना जाता है। गंगा नदी पर स्थित है। इसकी कुल लंबाई है 1620 किलोमीटर। ये देश का सबसे बड़ा जो है इंटरनल जलमार्ग है, आंतरिक जलमार्ग है। कुछ ऐसे पॉइंट जो अक्सर करके परीक्षाओं में पूछे गए हैं। उत्तर प्रदेश सड़क राज्य परिवहन निगम की स्थापना आपने देखा था 15 मई उन्नीस सौ बहत्तर को, और सॉरी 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 ये जून उन्नीस सौ बहत्तर को, जून उन्नीस सौ बहत्तर को उत्तर प्रदेश सड़क परिवहन निगम की स्थापना हुई थी। भारतीय रेलवे परिवहन प्रबंधन संस्थान की स्थापना 2003 में हुई लखनऊ में। उत्तर प्रदेश राज्य प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? अगस्त 2004 में। पहली बस सेवा आप पहले पढ़ चुके हैं, 15 मई उन्नीस सौ सैंतालीस लखनऊ से बाराबंकी। पूर्वोत्तर रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पे है? गोरखपुर में है। उत्तर मध्य रेलवे जोन यानी एनसीआर, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? प्रयागराज में, सबको पता होगा। रेलवे संरक्षा आयोग का मुख्यालय कहाँ पे है? ये लखनऊ में है। प्रदेश में पहली रेलगाड़ी कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? तो प्रयागराज से कानपुर के बीच में चलाई गई थी 3 मार्च अठारह सौ उनसठ को, याद रखेंगे। और बस की बात करेंगे तो लखनऊ से बाराबंकी। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स हम पढ़ चुके हैं पहले, रेल कोच कारखाना लालगंज बाइबल ये भी पढ़ चुके हैं। और राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक देश का सबसे लंबा जलमार्ग ये भी आप पढ़ चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासी में नोएडा में। नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण कॉलेज ये कहाँ पे है आपका? ये प्रयागराज में है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी ये अमेठी में है, फुर्सतगंज में। नेशनल पैराट्रूपर्स ट्रेनिंग स्कूल ये आपका आगरा में है। और सबसे पहले हवाई डाक सेवा, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। सबसे पहले हवाई डाक सेवा यूपी में कहाँ थे, कहाँ तक स्टार्ट करेगी? तो प्रयागराज से नैनी 1911 में। उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा आकर्षण पर्यटन राज्य है। उत्तर प्रदेश भगवान राम, कृष्ण, गौतम बुद्ध और महावीर की कर्मस्थली है। प्रदेश में दुनिया की प्राचीन नगरी काशी और विश्व प्रसिद्ध कुंभ मेला, दुनिया के सात आश्चर्यों में शामिल ताजमहल भी जो है यूपी में स्थित है। यूपी में जो पर्यटन है, टूरिज्म है, उसको उद्योग का दर्जा कब दिया गया था? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था, याद रखेंगे। राज्य की जो पर्यटन नीति 2018 में आई थी, अभी 2022 में भी जो है नई पर्यटन नीति जो है जारी की गई है, क्योंकि ये पुराना है तो इस वजह से उसमें डाल दिया है। भारतीय पर्यटन विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। उत्तर प्रदेश पर्यटन निदेशालय की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना पर्यटन निदेशालय के दो साल बाद यानी उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से स्मारक हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। हो सके तो इनकी डेट भी याद रखना। आगरा का किला, लाल किले की बात हो रही है, रेड फोर्ट की, और उसी के बगल में आपका क्या है, ताजमहल है। तो दोनों को उन्नीस सौ तिरासी में जो है आपका यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। और आगरा के अंतर्गत ही एक टाउन पड़ता है फतेहपुर सीकरी, और बड़े गर्व के साथ मैं कह सकता हूँ कि ये मेरा होम टाउन है फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी जो है आगरा के लिए और ताजमहल के तीन साल बाद यानी उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। कुंभ मेले को 2017 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। हेरिटेज आर्क के अंतर्गत कौन-कौन से आपके डिस्ट्रिक्ट आते हैं यूपी के? तो लखनऊ, वाराणसी, आगरा, ठीक है। हेरिटेज आर्क में इनको जो है कंसिडर किया जाता है। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018, वैसे इसको पढ़ना जरूरी नहीं है क्योंकि इसके बाद में 2022 में भी एक पर्यटन नीति आ गई है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें हम घुसेंगे नहीं, दिमाग नहीं लगाएंगे।
देखिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश को देश का मुख्य पर्यटन केंद्र बनाने के लिए फरवरी 2018 में उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 जारी की गई है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि पर्यटन का आकर्षण बनाना, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है टूरिज्म जो है टूरिस्ट जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा यूपी में आएँ और रोज़गार का सृजन हो। जब ज़्यादा टूरिस्ट आएँगे तो लोगों को रोज़गार मिलेगा। इसके साथ साथ प्रदेश की जो इनकम है वो पर्यटन से उसमें जो है थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन आए, पर्यटन से जो है आय में वृद्धि हो। पर्यटन नीति 2018 के प्रमुख लक्ष्य 2023 तक, 18 में जो नीति आई थी उसका लक्ष्य था, क्योंकि पाँच साल के लिए नीति आई थी तो 18 से पाँच साल बाद मतलब 2023 अभी चल रहा है, तो इसका लक्ष्य था कि 2023 तक यूपी को देश का सबसे प्रमुख पर्यटन गंतव्य बनाना और पर्यटन से प्रतिवर्ष लगभग 5000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट प्राप्त करना, निवेश प्राप्त करना। प्रदेश में आगामी पाँच वर्षों में, यही आगामी पाँच वर्षों की बात कौन सी हो रही है, अब से नहीं हो रही है, 2018 में जब ये नीति लागू की गई थी तो उस हिसाब से पाँच वर्षों को आप देखेंगे 18 से 23 तक जो पाँच वर्ष हैं उसमें घरेलू और विदेशी पर्यटक आगमन में क्रमशः पंद्रह परसेंट और दस परसेंट की वार्षिक वृद्धि प्राप्त करना, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, ठीक है। तो पाँच वर्षों में जो है घरेलू पर्यटकों के आगमन में पंद्रह परसेंट की वृद्धि करना और विदेशी पर्यटकों के आगमन में दस परसेंट की वार्षिक वृद्धि प्राप्त करना उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 का लक्ष्य था। पर्यटन के क्षेत्र में लगभग पाँच लाख लोगों के लिए रोजगार सृजन करना इसका लक्ष्य था। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के जो राष्ट्रीय उद्यान हैं, वन्यजीव विहार हैं, इनमें प्रतिवर्ष एक लाख पर्यटकों को आकर्षित करना, ठीक है। पाँच साल के लिए ये जो पर्यटन नीति थी ये लागू की गई थी। उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा ट्रैवल मार्ट लखनऊ, टीटीएफ हैदराबाद तथा अहमदाबाद और आईटीटीएम बेंगलुरु तथा पुणे, टूरिज्म शेल्टर नागपुर का भव्य आयोजन कराया गया। जेवर में नोएडा ग्रीनफील्ड अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम श्रीराम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के साथ उत्तर प्रदेश शीघ्र ही पाँच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला देश का पहला स्टेट बन जाएगा। पर्यटन विभाग द्वारा पर्यटकों को सुविधा और मार्गदर्शन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से एकीकृत one stop travel solution portal launch किया गया है, ठीक है। तो आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए कि एकीकृत one stop travel solution portal ये किससे रिलेटेड है, तो ये जो है पर्यटन विभाग से रिलेटेड है और इसका उद्देश्य है पर्यटकों को सुविधा प्रोवाइड कराना, इसके साथ साथ उनको जो है एक तरीके से गाइड करना, मार्गदर्शन उपलब्ध कराना। उत्तर प्रदेश की नई पर्यटन नीति 2022 में चालू जो है लॉन्च की गई। नवंबर 2022 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई बैठक में राज्य की नई पर्यटन नीति 2022 को मंजूरी मिली है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पे देखते हैं इससे रिलेटेड। राज्य की नई पर्यटन नीति में होटल उद्योग के लिए निवेश आधारित सब्सिडी की व्यवस्था की गई है। 10 करोड़ रुपए के निवेश तक 2 करोड़ रुपए और 500 करोड़ रुपए से अधिक के इन्वेस्टमेंट पर 40 करोड़ रुपए की सब्सिडी होटल उद्योग वालों को दी जाएगी, ठीक है।
आगे देखते हैं, नई पर्यटन नीति के तहत भगवान राम से जुड़े हुए जितने भी स्थल हैं उनको रामायण सर्किट के तौर पर विकसित किया जाएगा। और जो रामायण सर्किट है उसमें कौन-कौन से धार्मिक स्थल शामिल होंगे तो उसको देखेंगे, अयोध्या, चित्रकूट, बिठूर और जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो कि रामायण से जुड़ी हुई हैं या राम से जुड़ी हुई हैं, उन सभी को रामायण सर्किट के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। इसी तरह एक कृष्ण सर्किट बनाया जाएगा जिसमें मथुरा, वृंदावन, गोकुल, गोवर्धन, धरबना, नंदगांव, बलदेव से लेकर अन्य धार्मिक स्थलों को जोड़ा जाएगा। एक बुद्धिस्ट सर्किट की भी यहाँ पे बात की गई है, इसमें कथा कविता, सारनाथ, कुशीनगर, कौशाम्बी, मतलब महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए जितने भी स्थल हैं, श्रावस्ती, रामग्राम, इन सभी को बुद्धिस्ट सर्किट में शामिल किया जाएगा। नई नीति में महाभारत सर्किट और शक्तिपीठ सर्किट की भी परिकल्पना की गई है, जिसमें कि हस्तिनापुर, काम्पिल्य, महाभारत काल के जो भी प्रमुख जो आपके स्थल थे उनको इसमें शामिल किया जाएगा। हस्तिनापुर सॉरी हस्तिनापुर, काम्पिल्य, अक्षत्र, बरवाना, बजाय, कौशाम्बी, गोंडा, लाक्षागृह जैसे स्थानों को इसके लिए चुना गया है। उत्तर प्रदेश नई पर्यटन नीति 2022 में 22 एक्टिविटीज़ को नई नीति में शामिल किया गया है, तो ये याद रखेंगे। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख दर्शनीय और पर्यटन स्थलों के बारे में। मैप में आपको स्थान जो है सही से विजिबल नहीं हो पा रहे होंगे, तो इसके लिए मैंने उनके नाम लिख दिए हैं। नीचे मैंने एक लिस्ट भी दे रखी है, ये मैंने जो है जो मैग्राविल वाली बुक थी उसमें से यहाँ पर ऐड ऑन कर दी है, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, इनको भी देख लीजिएगा, है ना। तो यहाँ से पहले देखते हैं, पहले इस वाली बुक में जो चीज़ें दे रखी हैं महत्वपूर्ण उनको देख लेते हैं। शुक्रताल का प्राचीन मंदिर, प्राचीन शिव मंदिर जो है ये कहाँ पे है? ये मुजफ्फरनगर में है। बेगम समरू चर्च ये कहाँ पे है? आपका मेरठ में है, है ना। कासगंज में है भगवान बाराह का मंदिर। आगरा के जो स्थल हैं उसमें आप देखेंगे तो ताजमहल है, फतेहपुर सीकरी, ये भी क्योंकि आगरा डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है। फतेहपुर सीकरी में जो है जितनी भी इमारतें हैं, जितनी भी चीज़ें बनी हुई हैं, वहाँ से काफ़ी सारे बार क्वेश्चन देखने को मिले हैं। जैसे शेख सलीम चिश्ती की दरगाह भी फतेहपुर सीकरी में है, बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी में है, जामा मस्जिद है, इसके साथ साथ दीवाने खास बनाया गया है, पंच महल बनाया गया है यहीं पे, है ना। जेके मंदिर और महर्षि वाल्मीकि आश्रम जो है, महर्षि वाल्मीकि आश्रम ये बिठूर में है, तो बिठूर जी कहाँ पड़ता है? ये कानपुर में पड़ता है। शुक्ला तालाब कहाँ पे है? ये कानपुर देहात में है। ललितपुर में है आपका दशावतार मंदिर, ठीक है। और आपका यहाँ से देखेंगे चित्रकूट में आपका कामदगिरी पर्वत है। संत मलूक दास की करम स्थली ये कौशाम्बी में है। जायसी स्मारक कहाँ पे है आपका? ये गौरीगंज अमेठी में है। वाराणसी में देखेंगे तो सारनाथ, बाबा विश्वनाथ मंदिर, संकट मोचन मंदिर, भारत माता मंदिर, ये भारत माता मंदिर पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखेंगे। भारत माता मंदिर कहाँ पे है? ये वाराणसी में है। एक ये भी इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कई बार पूछा गया है, गाजीपुर में है। अटाला मस्जिद जौनपुर में है। बाबा सोमनाथ मंदिर ये आपका देवरिया में है। गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में है। और भगवान बुद्ध का परिनिर्वाण, आपको पता है कि भगवान बुद्ध का परिनिर्वाण कहाँ पे हुआ था? तो ये कुशीनगर में हुआ था, तो ये कुशीनगर में ही है।
अयोध्या राम जन्मभूमि अयोध्या में ही होगी, हनुमानगढ़ी है, इसके साथ साथ यहाँ पे कनक मंदिर भी है। संत कबीर की जो समाधि है वो कहाँ पे है? ये मगहर में है, ठीक है। एक ये वाला पॉइंट कई बार पूछा गया है, नैमिषारण्य तीर्थ स्थल कहाँ पे है? ये सीतापुर में है, याद रखेंगे। प्रयागराज में कौन कौन सी चीज़ें हैं? अक्षयवट मंदिर है यहाँ पे, यहाँ पे इलाहाबाद का किला है जो अकबर ने बनवाया था, कुंभ मेला यहाँ पे लगता है। आनंद भवन है, आनंद भवन जो कि जवाहरलाल नेहरू का घर हुआ करता था। इसके अलावा चंद्रशेखर आज़ाद पार्क जैसे पहले अल्फ्रेड पार्क के नाम से जाना जाता था, वो भी प्रयागराज में है। खुसरो बाग ये भी जो है आपका कहाँ है? प्रयागराज में है। फर्रुखाबाद में देखेंगे तो फर्रुखाबाद में है गुरु द्रोणाचार्य की जन्मस्थली, द्रौपदी की जन्मस्थली। इसके अलावा तीर्थंकर विमलनाथ से जुड़ा हुआ ये स्थल है। कपिल मुनि का आश्रम भी जो है फर्रुखाबाद में है। और विक्टोरिया हॉल घंटाघर कहाँ पे है? ये हरदोई में है। तो ये सारी चीज़ें हैं, एक बार आप देख लीजिएगा। और यहाँ से उत्तर प्रदेश के जो भी प्रमुख पर्यटन स्थल हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनको एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि इनमें समझाना तो कुछ है नहीं, है ना। आप जानते हैं कि समय मैं आपका व्यर्थ करूँ यहाँ से, इसमें कोई समझाने की चीज़ ऐसी कुछ है नहीं कि जिसको बहुत ज़्यादा इसका कोई कॉन्सेप्ट हो, ये तो याद ही करने पड़ेंगे भैया। तो जो प्रमुख प्रमुख चीज़ें हैं वो हम पहले ऊपर पढ़ चुके हैं, तो चाहें तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और मैं इस पीडीएफ को भी जो है आपके टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, जहाँ से आप देख लेंगे, इसको थोड़ा सा रिवाइज वाइज कर लेंगे और बढ़िया तरीके से इसको याद कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से पहला वाला पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद में यहाँ से आप ऐसे करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इनको देख लीजिएगा, क्योंकि समय ही वेस्ट होगा आपका ही, मैं 10-15 मिनट ख़राब कर दूंगा इसको पढ़ते पढ़ते। तो एक उनको इनको एक बार देख लीजिएगा। और बाकी इनको पढ़ने के बाद, मतलब याद करने पर फोकस नहीं करना है कि आप ये सोचे याद नहीं हो रहा, याद नहीं हो रहा, याद होगा भी नहीं, तो केवल इसको पढ़ना है। और इसका जो बचा कचा काम है वो कहाँ से ख़त्म हो जाएगा, जब मैं आपको जो क्वेश्चंस मैं बता रहा था कि जैसे ही एक दो दिन में ये निपट जाएगा यहाँ से, तो उसके बाद में जो क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, जो भी यूपी के सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, उनका एक कंपाइलेशन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो उसको आप देखेंगे तो आपको धीरे धीरे चीज़ें यहाँ से याद होनी लग जाएंगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, टेक केयर।